किसान साथियों, कृषि विज्ञान केंद्र धनौरी से आज हमारे बीच आए हैं वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर योगेंद्र पाल सैनी और आज हम एक और महत्वपूर्ण विषय के साथ आपके बीच हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे मई माह के कृषि कार्य। तो सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब आपका हमारे स्टूडियो में।
धन्यवाद चमोली जी।
डॉक्टर साहब, मई माह की बात करें क्योंकि आज से मई माह की शुरुआत हो गई है और कृषि की दृष्टि से अगर हम देखें तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, क्योंकि आने वाली जो हमारी खरीफ फसलें हैं तभी वो अच्छी पैदावार देंगी जब हम आज ही से उनकी तैयारी करने लगेंगे। तो सबसे पहले कैसे अपनी खरीफ फसलों की तैयारी करें और कौन से मुख्य कार्य हैं, इन पर हम आपसे जानना चाहेंगे।
आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा। जैसे कि किसान भाई जानते हैं कि मई का महीना खरीफ फसलों की तैयारी के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है और चूँकि इस मई माह में ग्रीष्मकालीन जुताई का अपना बहुत बड़ा महत्व है, जिसमें अब खाली खेत हुए हैं, जिसमें आपके गेहूं कटा है, मसूर कटी है और आपका जौ भी कटे हैं और दलहनी फसलें कटी हैं, तो उनसे जो खेत खाली हुए हैं तो अब खरीफ की फसलों की बुआई करेंगे।
जी।
तो उसके लिए आपको सबसे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप जो है उन खाली खेतों में आप गहरी ग्रीष्मकालीन जुताई जरूर करें।
हम्म हम्म।
क्योंकि आजकल के मौसम में अगर हम ग्रीष्मकालीन जुताई करते हैं तो जो ज़मीन के अंदर हमारे फफूंदी और उसके लार्वा, इल्ली आदि सारी इसमें ज़मीन के अंदर रहते हैं, तो वो अपना स्थान बनाए रखते हैं और जब हम फसल बोते हैं तो वो हमारी जमी फसल को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। इसीलिए आप इन सबको बचाने के लिए आप ग्रीष्मकालीन की गहरी जुताई अवश्य करें, जिससे इनसे छुटकारा मिल सके।
जी, ग्रीष्मकालीन जुताई की आपने बात करी, बहुत ही ज़रूरी भी है ये। लेकिन अगर हम मृदा परीक्षण की बात करें डॉक्टर साहब, तो ये भी ज़रूरी हो जाता है।
चूँकि खाली खेत हुए हैं, इसमें खरीफ की बुआई करने से पहले हम जो है, जो खेत हमारे खाली हुए हैं उसमें मर्दा नमूना, आदर्श नमूना लेना ज़रूरी होता है।
हम्म
क्योंकि जब हम बुआई करते हैं, अगर हम उस समय बुआई के से पहले नमूना लेते हैं तो हमें पता है कि उसके रिजल्ट्स हमको नहीं मिल पाते। तो इसलिए वैज्ञानिक पद्धति में ये कहा गया है कि कि बुआई से लगभग एक माह पहले आप जो है खाली खेत में आप जो है नमूना लें और नमूना लेकर के आप निकटवर्ती प्रयोगशाला में आप भिजवाएं, जिससे कि आपको एक महीने तक बुआई से पहले पहले आपको उसके परिणाम मिल जाएं, जिसके अनुरूप आप खाद एवं उर्वरक की व्यवस्था कर सकें।
जी।
चूँकि आप सभी जानते हैं कि इस समय खाद एवं उर्वरक में काफ़ी खर्च हो रहा है और भारत सरकार द्वारा जो है इस पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है और खाद के जो दाम हैं वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत बढ़ चुके हैं और हमारी सरकार जो है, भारत सरकार सभी उर्वरकों पर अनुदान दे रही है, जिसके तहत आपको सस्ते खाद मिल रहे हैं। पर हो सकता है कि आने वाले समय में आपको ये अनुदान ना मिले और आपको संपूर्ण खाद खरीदना पड़े। इसीलिए ये मैं आपको सलाह दूँगा कि आप जो है खेत का नमूना लें और लेकर के उसकी जाँच करा के और संतुलित मात्रा में ही खाद एवं उर्वरक का प्रयोग करें।
जी बिल्कुल। अब थोड़ा सा डॉक्टर साहब फसलों की बात कर लेते हैं, क्योंकि गन्ने की फसल हमारी खेतों में खड़ी है और बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है ये किसानों के लिए। तो अब चूंकि इनमें काफ़ी सारे रोग और कीट की समस्या देखी जाती है, तो थोड़ा सा गन्ने की फसल में हमारे किसान साथी आपसे जानना चाहेंगे कि अगर इस तरह की कोई समस्या अपनी फसलों में वो देखें तो कैसे उसको उपचारित करें।
किसान भाइयों, जैसे कि हरिद्वार जनपद में फिफ्टी परसेंट एरिया में गन्ना होता है, मैदानी क्षेत्रों में की जो कैश क्रॉप है गन्ना ही है, इसलिए गन्ने की फसल को संवारना किसानों का एक दायित्व बन जाता है। और इस समय चूँकि नौलख जो है आपके खेत में खड़ी है और उसमें आप जो है एक डेढ़ महीने की फसल हुई होगी और मई के महीने में आप इसमें वीड कंट्रोल, जिसको खरपतवार नियंत्रण कहते हैं, ये करना बहुत ज़रूरी है। खरपतवार नियंत्रण करने के लिए आपको निराई गुड़ाई और जुताई उसकी करके आप जो है खरपतवार को ख़त्म करें और उसके साथ साथ सिंचाई करके और उसकी जो बची हुई नत्रजन की टॉप ड्रेसिंग है आपको लगभग 10 किलोग्राम यूरिया प्रति बीघे के हिसाब से या कहिए डेढ़ सौ किलोग्राम यूरिया पर हेक्टेयर के हिसाब से आप बुरक दें। और इस समय ज़्यादातर देखा गया है कि जो पेड़ी फसल है उसके अंदर एक कीड़ा दिखाई दे रहा है। अभी चूँकि कृषि महोत्सव चल रहा है और उसमें कई किसानों की शिकायत आई है कि हमारे पेड़ी खेत में जो है काला चिट्टा लगा हुआ है, तो किसान तो नहीं पहचान पा रहे थे। जब वो सैंपल लेकर आए तो उनको बताया गया है कि इसमें जो है आपको ब्लैक बग का प्रकोप है और उनको उसकी पहचान बताई गई कि अगर गोब में चींटी टाइप की आपको जो है दिखाई दे तो आप मान लें कि इसमें ब्लैक बग लगा हुआ है और इसकी रोकथाम के लिए आपको क्लोरोपायरीफॉस की साढ़े तीन सौ एम एल दवा चार सौ लीटर पानी में घोल करके प्रति एकड़ की दर से आप छिड़काव कर सकते हैं। इसको या ये कहिए कि एक एम एल दवाई और एक लीटर पानी में मिला करके आप जो है घोल बना करके दोपहर के समय गोब में अच्छी तरह से उसकी जो है तराई कर दें, जिससे कि जो उसके अंदर गोब के अंदर चींटियां हैं वो मर जाएं और आपकी फसल इस कीट से छुटकारा पा सकें। इसके साथ साथ एक आपने देखा होगा कि गन्ने में जो है टॉप बोरर का भी प्रकोप इस समय देखा गया है और उसकी जो है इसको हम चोटी बेधक के नाम से भी जानते हैं, तो उसका भी प्रकोप कई खेतों में देखा है। और उसके लिए भी आपको अगर इस तरह से कीट का आपको प्रकोप दिखाई दे तो उसमें कार्बोफुरान थ्री जी दवाई की 30 किलोग्राम मात्रा को लेकर के आप एक एक हेक्टेयर में इसको सिंचाई उपरांत डाल दें।
परंतु इस, ये दवाई बहुत जहरीली है। इस दवाई को डालते समय आपको विशेष ध्यान ये रखना है कि एक तो ये जब दवाई आप डालें तो यूरिया में मिलाकर डालेंगे तो तभी मिलाएं यूरिया में जब इसको आपको खेत में डालना है। दूसरा प्रिकॉशन यह है कि आप हाथों में दस्ताने जरूर पहने। तीसरा यह है कि आप नमी के टाइम पर इस दवाई का प्रयोग ना, तो बड़ी सावधानी से प्रयोग करना, चूंकि ये दवाई नमी के आते ही अपनी जहर छोड़ना शुरू कर देती है और जो अनजान किसान होता है वो उसका पता नहीं होता और वो इसके जहर से ग्रसित हो जाता है और कभी-कभी बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है। इसलिए जो भी इसको डाले वो सावधानी के अनुसार ही डाले, जिससे इसको आप अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखें और फसल की सुरक्षा भी हो सके।
जी, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी डॉक्टर साहब आपने दी कि किस तरह से हम अपने गन्ने की फसल को इन रोग और कीट से बचा सकते हैं और छिड़काव तो ज़रूरी सावधानियों के साथ हमें करना ही होगा। तो डॉक्टर साहब, जैसे कि धान भी हमारी बहुत महत्वपूर्ण फसल है और खरीफ में अक्सर हमारे किसान साथी इसकी बिजाई भी करते हैं और इसकी पौध भी वो डालते हैं, तो किस तरह से वो अच्छा उत्पादन लेने के लिए किन बातों का हमारे किसान साथियों को ध्यान रखना है?
बड़ा अच्छा प्रश्न पूछा। चूँकि खरीफ में मुख्य फसल धान की होती है और इसमें इस समय मई के महीने में के द्वितीय सप्ताह में अक्सर जो है इसकी पौध डालने का समय होता है और जो हमारा पर्वतीय क्षेत्र है जिसमें जो है मई के महीने में आप पौध डालेंगे और जून के अंत तक उसकी जो है रोपाई कर देते हैं।
जी।
तो पौध डालने के लिए आपको इस समय नर्सरी तैयार करनी होती है और इस नर्सरी में आप जो है दो तरह की नर्सरी तैयार करते हैं, एक तो गीली विधि द्वारा, एक शुष्क विधि द्वारा। तो जहाँ पानी की सुविधा है वहाँ गीली विधि द्वारा नर्सरी तैयार कर ली जाती है और जहाँ पानी की कमी है वहाँ शुष्क विधि से आप नर्सरी की तैयारी करते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है कि खेत में, जिस खेत में आपको नर्सरी तैयार करनी है उसकी जुताई कर करके आपको इसमें पानी लगा दें और पानी लगाने से ये होगा कि जब पानी आप लगा देंगे तो उसके अंदर जो खरपतवार होंगे उसके बीज जम जाएंगे और वो आपकी नर्सरी बोने से पहले पहले जमने के बाद जो उनको नष्ट कर दिया जाता है। उसके बाद आप उसके अंदर आप जो है धान के जो बीज हैं जिसकी आपको चयन करना है कि कौन कौन से बीज आपको बो सकते हैं। मैं आपको बताऊं कि उपराऊ उसमें जो है धान के लिए आपको विशेष प्रजातियां का चयन करना है। इसमें पन धान छः है, पन धान दस है, पन धान ग्यारह है, पन धान बारह है और विकर्ण पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान से विकसित जो है विवेक धान 82 है और विवेक धान 85 है। इनमें से किसी भी एक प्रजाति का चयन कर लें और उसकी नर्सरी आप डाल दें। क्योंकि इसके लिए आपको जो है प्रजातियों में से चयन करके आप जो है आप गीली विधि या शुष्क विधि से आप जो है नर्सरी तैयार कर लें। किसान भाइयों, नर्सरी के लिए ये माना जाता है कि 10 वर्ग मीटर की जो है 80 क्यारियाँ एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त होती हैं। तो जिस तरह से अगर आपको धान की रोपाई जितने क्षेत्र में करना उसी के अनुरूप आप अपनी नर्सरी तैयार कर लें और अगर ज़्यादा आप करेंगे तो उसको आप फिर दूसरे किसानों को बेच भी सकते हैं।
जी, तो कितने बीज की मात्रा की आप सलाह देंगे कि किस हिसाब से किसान साथी बीज डालें?
इसमें 500 ग्राम जो है प्रति 10 वर्ग मीटर के हिसाब से बीज की मात्रा डाली जाती है धान में, जो चाहे शुष्क विधि से डालें चाहे आप गीली विधि से डालें, तो ये मात्रा आपकी पर्याप्त रहती है। और उसी के साथ जितना आपका क्षेत्रफल है वर्ग मीटर के हिसाब से आप इसको जो है नर्सरी तैयार करके रोपाई के लिए आप तैयार रखें।
जी, अच्छा डॉक्टर साहब, मई माह में हमारे किसान साथी मक्का की भी बिजाई करते हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने, चूँकि पर्वतीय क्षेत्रों में इस समय मई के महीने में जो है मक्का की बुआई करते हैं, चाहे तो भुट्टों के लिए करें और चाहे आप उसके चारे के लिए करें।
हम्म।
पर इसमें किसान भाई कई सारी प्रजातियां हैं, जैसे विवेक संकर पाँच, विवेक संकर नौ, विवेक संकर इक्कीस, विवेक संकर तेईस, विवेक संकर तैंतीस, विवेक संकर सैंतालीस, विवेक संकर पचपन, प्रगति, कंचन, नवीन, श्वेता, बहुत सारी प्रजातियां हैं जो आपको इस समय उपलब्ध हैं और आप इनकी ले करके आप बुआई कर सकते हैं। इसके लिए आपको 20 किलोग्राम बीज की प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता होती है और मक्का की बुआई को कतार से कतार में बोने के लिए 60 सेंटीमीटर की दूरी रखें और पौधे से पौधे की दूरी 25 सेंटीमीटर रखें। क्योंकि जब हम बुआई करते हैं लाइन में तो इसमें पौधे से पौधे की दूरी घनिष्ठ हो जाती है, तो इसकी विरलीकरण करना बहुत जरूरी होता है, जिससे हम निराई गुड़ाई करते समय अधिक संख्या को निकाल देते हैं। और इसके लिए हमको 100 किलोग्राम नत्रजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस और 40 किलोग्राम पोटास की आवश्यकता होती है, जो कि फास्फोरस की और पोटास की संपूर्ण मात्रा और नत्रजन की एक चौथाई मात्रा को बुआई के समय कुंड में डाल।
जी, अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे कि दलहनी फसलों की हम बात करें तो उड़द और मूंग की फसलें हैं, हमारे किसान साथियों ने इनकी भी बिजाई की है और अक्सर इनमें कई सारे रोग और कीटों का प्रकोप देखा जाता है, तो इसके बारे में आप क्या सलाह देंगे?
किसान भाइयों, दलहन में उर्द और मूंग, चूंकि गन्ने के अंदर इंटरक्रॉपिंग में ज्यादातर किसान बोते हैं और इसके लिए कोई अलग से तैयारी करने की जरूरत नहीं पड़ती, तो जो हम दवाई और खाद उपयोग करते हैं गन्ने के लिए वही लगभग उसके लिए भी पर्याप्त रहता है।
जी।
परंतु ध्यान रखें कि इसमें अगर कोई कीट का आक्रमण होता है तो इंडोस्कार्प दवाई आती है, तो उसको आप फली छेदक जैसे कहते हैं इसको, तो इसको आप स्प्रे करके अपनी फसल को बचा सकते हैं। इसके साथ साथ गन्ने के साथ ही इसमें निराई, क्या नाम, सिंचाई भी हो जाती है और निराई गुड़ाई भी हो जाती है। पर इसको ध्यान रखें कि कीट और बीमारी से बचा के रखें।
डॉक्टर साहब, चलते चलते अंतिम प्रश्न, क्योंकि मोटे अनाजों पर सरकार का जोर है और अधिकतर हमारे जो पहाड़ी क्षेत्र के किसान हैं वो मोटे अनाजों की बिजाई करते हैं। इस समय चाहे मंडुआ हो चाहे झंगोरा हो, इनकी बिजाई हमारे किसान साथी करेंगे, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी हमारे किसान साथी जानना चाहेंगे।
किसान भाइयों, जैसे आप जानते हैं कि इस वर्ष को हम मोटा अनाज वर्ष, मिलेट ईयर्स के नाम पे भी मना रहे हैं, तो इसके नाते ये और अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है कि हमको मोटे अनाजों में, जिसमें मंडुआ है, झिंगोरा है, चौलाई है, कोकुन है, इन सब की बिजाई करके अधिक उत्पादन हम लें। अगर हम मंडुए की बात करें तो मंडुए की जो प्रमुख प्रजातियां हैं, वीएल मंडुआ 315 है, वीएल मंडुआ 324 है और पंत मंडुआ 3 है और वीएल मंडुआ तीन है, इनमें से किसी भी एक प्रजाति का चयन करके आप जो है बुआई कर सकते हैं। चूँकि मई के महीने में इन फसलों की बुआई की जाती है पर्वतीय क्षेत्रों में और इसमें बीज की मात्रा 8 से 10 किलोग्राम की आवश्यकता होती है और उर्वरक की मात्रा जो है 40 किलोग्राम नाइट्रोजन और 20 किलोग्राम फास्फोरस की आवश्यकता होती है। अगर किसान भाइयों के पास गोबर की खाद उपलब्ध है तो 100 क्विंटल पर हेक्टेयर के हिसाब से गोबर की खाद भी आप उसमें अवश्य डाल दें, जिससे कि आपको अच्छी पैदावार मिल सके। इन प्रजातियों की जो मैंने बताया अभी, उनकी पैदावार लगभग जो है आपको 8 से 10 क्विंटल आराम से मिल जाती है पर हेक्टेयर के हिसाब से। इस प्रकार से झंगोरा है, ये भी पर्वतीय क्षेत्रों में इस समय जो है मई के प्रथम सप्ताह में बोया जाता है। अगर निचले पर्वतीय क्षेत्रों को जो 100 मीटर 1000 मीटर से नीचे है, वो उसमें भी आपको जो है झंगोरा बोया जाता है। इसकी भी प्रमुख प्रजातियां हैं जो वीएल मादिरा उनतीस है, वीएल मादिरा एक सौ बहत्तर है, वीएल मादिरा 207 है, जो कि पिचानवे से 100 दिन में पककर तैयार होती है और लगभग 15 से 20 क्विंटल पर हेक्टेयर उपज प्राप्त हो जाती है। इसकी मात्रा, बीज की मात्रा 8 से 10 किलोग्राम की आवश्यकता होती है और वही खाद की मात्रा जो मंडुआ में आवश्यकता है वही लगभग झंगोरा में भी है, जिसमें हम 40 किलोग्राम नाइट्रोजन और 20 किलोग्राम फास्फोरस डालते हैं और 100 किलोग्राम 100 क्विंटल गोबर की खाद। ऐसे ही आपकी कंगनी है, जिसको हम कोनी या कोकुन कहते हैं, ये भी बहुत मात्रा में जो है पर्वतीय क्षेत्रों में बुआई की जाती है, जिसमें से पी आर के वन जिसको हिमाद्री के नाम से जानते हैं और पी एस फोर जो पंद्रह विश्वविद्यालय से विकसित प्रजाति है, ये लगभग नब्बे से एक सौ पाँच दिन में तैयार हो जाता है और इसमें अट्ठारह से बीस क्विंटल उपज प्रति हेक्टेयर मिल जाती है। इसकी भी बीज की मात्रा लगभग आठ से दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता पड़ती है और खाद भी लगभग मंडुआ और कोकुन की आवश्यकता पड़ती है। और इसी प्रकार से रामदाना है, रामदाना भी बहुत महत्वपूर्ण फसल है जिसे पर्वतीय क्षेत्रों में बोया जाता है। इसमें अन्नपूर्णा और P R one, P R A two, P R A three और बी एल चूहा चवालीस प्रजातियां हैं जो अच्छी प्रजातियां हैं। इनकी किसी का भी एक सिलेक्शन करके आप बुआई कर सकते हैं। इसकी भी उपज चौदह से बीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से मिल जाती है और लगभग एक सौ अट्ठारह से एक सौ पैंतीस दिन में पक्का तैयार हो जाती है। और सीड की मात्रा लगभग डेढ़ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की इसकी आवश्यकता होती है और खाद भी लगभग साठ किलोग्राम नाइट्रोजन और चालीस किलोग्राम फास्फोरस की आवश्यकता होती है।
जी, तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी डॉक्टर साहब आपने हमारे किसान साथियों को दी कि किस तरह से मई माह के मुख्य कृषि कार्य हमें करने हैं। तो डॉक्टर योगेंद्र पाल सैनी, आप हमारे स्टूडियो में आए और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आपने हमारे किसान साथियों को दी। स्टूडियोज में आने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
धन्यवाद विकास जी।